जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका इस नई वीडियो में। अभी आप सभी को पता होगा भाई 17 अप्रैल से हमारा ऑनलाइन एग्जाम शुरू होने वाला है। अभी हम आपको भाई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने वाले हैं जो आपके ऑनलाइन एग्जाम में आने वाले हैं। तो भाई अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये भाई हमने यहाँ पर लिया है ए आर ओ दानापुर का है, ट्रेडमैन आठवीं पास से आप यहाँ पर देख सकते हैं सेट ए है। अभी यहाँ पर दोस्तों हम आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने वाले हैं। यहाँ पर हम आपको भाई सामान्य ज्ञान के पंद्रह क्वेश्चन कराने वाले हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराएंगे, ठीक है। और भाई नीचे बात करें तो भाई फिर यहाँ पर हम बात करते हैं रीजनिंग के बारे में। रीजनिंग में आप सभी को पता पांच क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं सामान्य विज्ञान के आपको यहाँ पर हम पंद्रह क्वेश्चन कराने वाले हैं। अभी हम यहाँ पर पूरी जानकारी और पूरा पेपर इसे सॉल्व करेंगे। और आप सभी से विनती करता हूँ, ये हमारे चैनल पर फर्स्ट वीडियो डल रही है। अभी आप सभी को ये भी पता होगा कि भाई सत्रह अप्रैल से हमारा, ठीक है, अप्रैल से ऑनलाइन एग्जाम शुरू होने वाला है, तो हमें उसकी तैयारी बेस्ट करनी चाहिए, ठीक है। अभी यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और उम्मीद करूँगा कि मैं आपको भाई पर डे एक वीडियो ऐसी लेकर आऊँ, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को एक लाइक कर दो और जितने भाई चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और मैं उम्मीद आपसे ये भी करूँगा कि भाई कुछ हो का आंसर आप भी दोगे, ठीक है। तो भाई सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। इसमें दोस्तों लिखा है गोवा पर सन उन्नीस सौ इकसठ से पहले खालिस्तान का शासन था। तो भाई इसका आंसर आपको देना, मैंने भी कोई भी टिक नहीं किया हुआ है, तो भाई आप कमेंट जरूर कर देना कि पहले का आंसर क्या है, ठीक है। तो भाई पहले का आंसर है ए, ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। बाकी आपने क्या कमेंट किया था तो ज़रूर अपना बताना, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों सेकंड क्वेश्चन पर चलते हैं और सेकंड क्वेश्चन आप देख सकते हैं क्या है, चीन के राष्ट्रपति का नाम क्या है। तो भाई चीन के राष्ट्रपति का नाम क्या है, जिन भाइयों को पता है मैसेज कर देना और जिन भाइयों को नहीं पता अभी हम आपको बता देते हैं। तो भाई चीन के जो हमारे चीन के राष्ट्रपति हैं उनका नाम भाई यहाँ पर है जी जिनपिंग, ठीक है, सी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। अभी हम थर्ड क्वेश्चन पर चलते हैं, यानी कि तीसरे क्वेश्चन पर चलते हैं। और भाई यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है टाइगर वुड्स किस खेल से संबंध, ठीक है, संबंध रखते हैं। तो इसका आंसर जिस भाई को पता मैसेज कर देना। और भाई देखो पूरे सेशन को, यानी कि पूरे जब तक आपका पेपर कंप्लीट नहीं हो जाता तो वीडियो को मिस करके मत जाना। देखो आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, आपको मैं पूरी जानकारी बताऊंगा, ठीक है। तो हमने तीसरे क्वेश्चन पे थे कि भाई टाइगर वुड्स किस खेल से संबंध रखते हैं, तो भाई इसका करेक्ट करेक्ट आंसर है गोल्फ से, ठीक है, गोल्फ से इसका ए आंसर है। जिस भाई को पता वो मैसेज जरूर कर दिया करो फर्स्ट में पहले। अभी हम चौथे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं केरल का, ठीक है, केरल का शास्त्रीय नृत्य क्या है, यानी कि केरल का क्लासिक डांस कौन सा। अब यहाँ पर आप इंग्लिश में पढ़ सकते हैं the classic dance from of, ठीक है, केरल इज. तो यहाँ पर भाई इसका जो करेक्ट आंसर है, जैसा कि आपको पता है तो जल्दी से मैसेज कर देना। जिस भाई को नहीं पता है तो भाई मैं उनको बता देता हूँ, कथक, ठीक है, कथकली।
ए इसका करंट आंसर, करेक्ट आंसर है, ठीक है। अभी हम भाई फिफ्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं चंद्रमा पृथ्वी का खालिस्तान है। और भाई ये तो भाई देखो सबको पता है क्या है, चंद्रमा पृथ्वी का क्या है, क्या भाई उपग्रह, इसका करेक्ट आंसर ए है, ठीक है। अभी हम भाई सिक्स क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। बांग्लादेश की मूर्तिक हेतु युद्ध कौन से सन में लड़ा गया? तो भाई इसका करेक्ट आंसर मैं आपको बता देता हूँ, इसका करेक्ट आंसर भाई 1971 में लड़ा गया था, ठीक है। भाई देखो ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है जो मैं आपको बता रहा हूँ। अब यहाँ पर भाई सातवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ध्यानचंद का संबंध कौन से खेल से। अभी आप ये सोचो कि भाई बहुत इजी इजी क्वेश्चन आ रहे हैं, भाई ये हमारे ट्रेडमैन में सबसे इजी आते हैं, उसके बाद हार्ड आते हैं आपके जीडी में, जीडी से हार्ड भाई आते हैं आपके टेक्निकल में, ठीक है। टेक्निकल से हार्ड आते हैं भाई आपके उसमें एनए में, और एनए से हार्ड आते हैं भाई आपके Clerk में। इस हिसाब से आपका पेपर सेट किया जाता है। पर अभी यहाँ पर जो आप देख रहे हैं भाई ये सामान्य ज्ञान है, और सामान्य ज्ञान भाई आपकी Clerk में आती है, जीडी में आती है, ट्रेडमैन में आती है, यानी कि सभी में आती है, ठीक है। अभी सभी बच्चे जितने भी आप देख रहे हैं तो सेशन को लाइक कर दो, और आप सभी के लिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी पुराने हैं, बाकी मैं नए आपको बहुत जल्दी धीरे धीरे अब आपको पर डे वीडियो मिलेंगे, ठीक है। अभी देखो यहाँ पर आप देख सकते हैं ध्यानचंद, ठीक है, ध्यानचंद का संबंध कौन से खेल से है? तो भाई इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका भाई करेक्ट आंसर है हॉकी, जैसा कि सभी भाइयों ने मैसेज कर दिया होगा, ठीक है। अब यहाँ पर एट पॉइंट पे चलते हैं, आठवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। विश्व में, ठीक है, विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या किस देश में है? तो भाई इसका करेक्ट आंसर आपको देना है, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर आपको देना। बाकी सभी को पता कौन से में होगा, मुझे पता सब चीन पर ही जाएंगे, तो चीन ही है, ठीक है, जो चीनी बोलते हैं हमने, ठीक है। अब यहाँ पर हम नौवें क्वेश्चन पर आ गए हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो भाई भारत का राष्ट्रीय खेल आप सभी को पता है हॉकी है, ठीक है। जो आपने हॉकी जो वाली मूवी देखी होगी, तो इसका भाई करेक्ट आंसर डी है। अभी हम भाई यहाँ पर अपने दसवें क्वेश्चन की ओर आ गए, आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसमें दोस्तों लिखा हुआ निम्नलिखित में से किस किसने, ठीक है, रामायण लिखी थी। तो भाई इसका आंसर आपको देना। देखो ये हमारा रामायण से जुड़ा आंसर क्वेश्चन है और इसका आंसर आपको देना। बाकी मुझे तो पता है किसने लिखी थी और सभी ने वैसे तो मैसेज कर ही दिया होगा, चलो आपको बता देते हैं भाई वाल्मीकि, ठीक है, वाल्मीकि, वाल्मीकि सॉरी वाल्मीकि ने भाई आपकी जो आ, हमारी जो रामायण लिखी थी, ठीक है। अभी हम भाई चलते हैं अपने इलेवेंथ क्वेश्चन की ओर, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर द्रोणाचार्य पुरस्कार किसको दिया जाता है पुरस्कार? तो भाई इसका करेक्ट आंसर है जैसा कि आप सभी को पता होगा खेल कोच को, ठीक है, कोच को। अब यहाँ पर आप ए पॉइंट आपका सही रहेगा, ए। अब यहाँ पर हम चलते हैं बारहवें क्वेश्चन की ओर। तो यहाँ पर देख सकते हैं भारत का राष्ट्रीय पुष्प है। तो भाई भारत का जो राष्ट्रीय पुष्प क्या है आप बताओ।
आपका, आप मैसेज करो क्या, ठीक है, कर दिया होगा, चलो कोई नहीं। अभी हम चलते हैं भाई तेरहवें क्वेश्चन पे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं भारत का, ठीक है, भारत का सर्वोच्च न्यायालय खालिस्तान है। तो भाई भारत का सर्वोच्च यानी कि आपको बता दूं हाई, ठीक है, हाई कोर्ट कौन सा है? तो भाई आप सभी ने मैसेज कर दिया होगा। वैसे मैं आपको बता देता हूँ भाई इसका है आपका सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। जैसा कि हमारा भाई अग्निपथ जो आई है और जो हमारे एग्जाम अब रद्द हुए हैं उनके ऊपर भाई सुप्रीम कोर्ट में अब याचिका डालेंगे, केस डालेगा, ठीक है। अभी जैसा कि मैं आप सभी को बता देता हूँ सबसे ऊंचा जो हमारा कोर्ट है वो सुप्रीम कोर्ट है, ठीक है। अभी फिर हम चलते हैं भाई यहाँ पर चौदहवें प्रश्न पे, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं खजुराहो का मंदिर खालिस्तान में स्थित है, ठीक है। अब यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। तो भाई इसका करेक्ट आंसर है, जैसा कि मैं आपको बता दूं, यूपी में, मध्य प्रदेश में, ठीक है, सॉरी एमपी में, <laughs> यूपी नहीं वो एमपी है, मध्य प्रदेश में, ठीक है। अब फिर भाई हम नेक्स्ट चलते हैं अपने पंद्रहवें क्वेश्चन पे। ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है सामान्य ज्ञान का। और भाई इसमें बताया गया है किस जानवर को रेगिस्तान का जहाज कहते हैं? तो भाई सभी को पता है ऊंट को कहते हैं, ठीक है, यानी कि बी इसका करेक्ट आंसर है। अब इसी के बीच भाई देखो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ। जिस भाई को बाय करने भाई देखो आपको जीडी ट्रेडमैन टेक्निकल क्लर्क, और भाई मैं यहाँ पर आपको गारंटी दे रहा हूँ, ठीक है, चालीस से, ठीक है, चालीस से पचास परसेंट भाई को यानी कि परसेंट हमारे एड्स इन नोट्सों में से भाई आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ठीक है। जिस भाई को लेना हो तो ये नंबर आपको दिख रहा है नवासी पचास छिहत्तर तैंतीस इकतीस, तो भाई इस पर आपको मैसेज करना है। आपको भाई ये इंपॉर्टेंट जितने भी पीडीएफ फाइल आपको दे दी जाएंगी, मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई, चालीस से पचास परसेंट आएगा, मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ, ठीक है। अभी चलिए दोस्तों हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि भाई हमारा अब आने वाला रीजनिंग से, ठीक है, जिसे हम दोस्तों तर्क शक्ति बोलते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसा कि भाई डॉक्टर, डॉक्टर स्लैश नर्स है, आगे स्लैश स्लैश और फिर दोस्तों फॉलोवर, तो भाई इसका आंसर आपको देना है। वैसे इसका भाई आंसर ए है, ठीक है, मैं यहाँ पर आप बता देता हूँ आपको, ठीक है। अभी हम यहाँ पर आ गए हैं अपने सत्रहवें क्वेश्चन की ओर। तो भाई इसमें लिखा हुआ निम्नलिखित विकल्पों में से विषम संख्या को ज्ञात करो। तो भाई विषम संख्या कौन सी आप सभी को पता होगा और आपने करेक्ट आंसर दे दिया होगा, और मैं भी आपको बता देता हूँ भाई इसका आंसर, ठीक है, क्या है, हाँ ए आंसर इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। अगर देखो मेरा कोई भी आंसर गलत हो तो माफ़ी चाहता हूँ, आप करेक्ट कर देना कि भाई आपने आंसर गलत दिया है, ठीक है, क्योंकि आपको मैं आपको कोई गलत आंसर बता दूँ तो आप उसे सही कर सकते हो, ठीक है। अभी हम चलते हैं भाई अपने अठारहवें क्वेश्चन की ओर। इसमें दोस्तों लिखा हुआ अगर कुत्ता भौंकने से संबंधित है तो शेर किससे संबंधित है? तो भाई सिंपल सी बात है भाई, जब कुत्ता भौंकेगा तो भाई शेर तो दहाड़ेगा, ठीक है। अभी हम यहाँ पर कौन से क्वेश्चन पे थे भाई, वो हम थे यहाँ पर अपने हम्म, एक मिनट भाई, हम यहाँ पर थे अपने अठारहवें क्वेश्चन पे, ठीक है। तो भाई इसका शहर दहाड़ने पर, तो भाई इसका करेक्ट आंसर है डी, ठीक है। अब यहाँ हम यहाँ पर भाई चलते हैं उन्नीसवें क्वेश्चन पे, श्रृंखलाओं को पूरा करो, ठीक है। A B F G K L, तो भाई इसका नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट क्या है भाई जल्दी बताओ, इसका है पी क्यू, सी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। अभी दोस्तों हम यहाँ पर बीसवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यदि eight seven six four five four को जी आर ई ए टी, ठीक है, ग्रेट को दर्शाता है, तो भाई अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं, यानी कि आपको बता देते हैं यहाँ पर सात सौ चौवन को क्या दर्शाएंगे, ठीक है, दर्शाता है, यानी कि क्या दर्शाता है, तो भाई इसका करेक्ट आंसर है, आप सभी को पता होगा, इसका करेक्ट आंसर है भाई यहाँ पर आप देख सकते हैं ए, ठीक है। अभी दोस्तों देखो हमारी सामान्य ज्ञान रीजन हो गई है, अभी हम दोस्तों सामान्य विज्ञान पर अपनी पर आ गए हैं। अब यहाँ पर आप सभी को देखने को मिलेगा इक्कीसवां क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन सा रक्त समूह को, ठीक है, कौन सा रक्त समूह को सर्वभौतिक दाता कहते हैं, यानी कि जो हमारा ब्लड है उसे सबसे भाई सर्वभौतिक दाता कौन सा ब्लड है किसे कहते हैं, तो भाई उसका सही आंसर है ओ, ठीक है, इसका सही आंसर है बी, जैसा कि भाई बी वाले को सबसे अच्छा ब्लड माना जाता है मेरे हिसाब से, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों हम बाईसवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं और भाई इसका आंसर आपको देना है, ठीक है। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं G S G S L V का क्या मतलब है, ठीक है, जी एस एल वी का क्या मतलब है, तो भाई इसका आपको पूरे का आंसर देना है, ए का बी है या सी या डी है, आपको कमेंट बताना है, ठीक है। अभी दोस्तों हम तेईसवें क्वेश्चन पर आ गए, सूर्य, ठीक है, अभी यहाँ पर देख सकते हैं सूर्य की रोशनी से, सूर्य की रोशनी से शरीर को कौन सा विटामिन प्राप्त होता है, तो भाई इसका करेक्ट आंसर क्या है आपको मैसेज करना, बाकी हम तो बता ही देंगे भाई इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है, करेक्ट आंसर क्या है भाई डी, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर है डी। अभी दोस्तों हम यहाँ पर चौबीसवें क्वेश्चन पे चलते हैं और भाई देखो इसमें मैं आपको बता दूं जो हमारा प्रकाश संश्लेषण होता है वो किस में से होता है, ठीक है। तो भाई आप सभी को पता है इसका जो आंसर है उसका आंसर भाई डी है, हरे पौधों से, ठीक है, जैसा कि सभी पता होगा भाई हरे पौधों की पत्तियों से, ठीक है, वो निकलता है जो हमारी क्लोरोफिल निकलती है, ठीक है, वो हमारा इसका डी करेक्ट आंसर है। अभी दोस्तों हम यहाँ पर चलते हैं पच्चीसवें क्वेश्चन की ओर। जैसा कि भाई यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं हेपेटाइज, ठीक है, हेपेटाइज बी से शरीर का कौन सा भाग, ठीक है, प्रभावित होता है, तो भाई इसका करेक्ट आंसर डी है, यानी कि लीवर है, ठीक है, लीवर भाई सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है हेपेटाइट बी से, ठीक है, शरीर का कौन सा भाग जो प्रभावित होता है वो लीवर होता है, ठीक है। तो भाई हम यहाँ पर चलते हैं अपने छब्बीसवें क्वेश्चन की ओर। तो यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं पौधे कार्बन हाई ऑक्साइड अंदर से लेते हैं और खालिस्तान बाहर निकाल निकालते हैं, तो भाई इसका क्या आंसर है, पौधे क्या लेते हैं, ठीक है, अंदर से क्या लेते हैं और बाहर क्या निकालते हैं, तो भाई इसका करेक्ट आंसर है और आपने दे दिया होगा क्या निकालते हैं भाई, ऑक्सीजन, ठीक है, आपको सी यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। फिर दोस्तों यहाँ पर चलते हैं हम सत्रह में सॉरी सत्ताईसवें क्वेश्चन पे।
तो भाई इसमें आप पढ़ सकते हैं, यहाँ पर दिखा दिख रहा होगा आपको कितने दिनों में पृथ्वी सूर्य की एक परिक्रमा पूरी करती है। तो भाई इसका करेक्ट आंसर आपको देना है। बाकी मुझे तो पता है कितने दिन में करती है, कितने दिन में करती है, सही आंसर आपने दे ही दिया, ठीक है। चलिए जिन भाइयों को नहीं पता है तो मैसेज में जाकर चेक कर लेना, आपको पता चल जाएगा। अभी दोस्तों यहाँ पर अट्ठाईसवें प्रश्न पर चलते हैं। तो भाई यहाँ पर देखो मानव शरीर में हड्डियों की जो संख्या होती है वो मैं आपको बता दूँ तीन सौ कितनी होती है भाई, बताओ ना आप कितनी होती है। तो भाई इसका करेक्ट आंसर है दो सौ छः होती है। आपने सोचा कि तीन सौ कुछ बताएंगे, ठीक है, वो दो सौ छः होती है और आप सभी को बच्चे बच्चे को पता होती है कि शरीर में कितनी हड्डियाँ होती हैं। अभी तीसवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मिट्टी में पड़े मृतक और सड़े जीव खालिस्तान बन जाते हैं। जो मिट्टी में पड़े होते हैं मृतक और जड़े जीव, ठीक है, बन जाते हैं। भाई वो क्या बन जाते हैं भाई, उनतीस में का करेक्ट आंसर देखो मुझे नहीं पता रियल में, आपका आपको इसका आंसर देना, ठीक है, उनतीस में का। तो भाई तीसवें क्वेश्चन पे चलते हैं। लैक्टोमीटर खालिस्तान की, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं लैक्टोमीटर खालिस्तान की शुद्धता का माप करता है। तो भाई किसका माप करता है, तीस में का जो आंसर भाई इसका है बी, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर दूध का है, ठीक है, मिल्क, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अभी दोस्तों देखो मैं आपको बता दूं, यहाँ पर अभी मैं आपको पांच क्वेश्चन और करा देता हूं, लगभग पैंतीस करा देता हूं। बाकी मैथ के क्वेश्चन भाई आपको नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे, ठीक है। तो भाई अभी हम यहाँ पर आ गए हैं अपने इकतीसवें क्वेश्चन पे। पानी के, ठीक है, उबलने का तापमान खालिस्तान डिग्री सेल्सियस होता है। तो भाई इसका जो जब पानी उबलता है तो भाई उसका जो होता है ना, वो क्या बोलते हैं, डिग्री सेल्सियस, ठीक है, वो आपको बता देते हैं भाई, वो होता है हमारा सौ डिग्री, ठीक है। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। अभी हम बत्तीसवें क्वेश्चन पर आ गए हैं। रक्त के सामान्य जमावट के लिए इनमें से कौन सा विटामिन जरूरी है? तो भाई बत्तीसवें का करेक्ट आंसर है विटामिन के, ठीक है, विटामिन के हमें ज़रूरी होता है जमावट के लिए, ठीक है। अभी दोस्तों हम चलते हैं यहाँ पर अपने तैंतीसवें क्वेश्चन पे, और अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो भाई अभी हम आ गए हैं अपने तैंतीसवें क्वेश्चन पे, और अभी यहाँ पर देख सकते हैं सीएनसी का पूरा नाम बताना आपको। तो भाई देखो सीएनसी का पूरा नाम सभी को पता होगा भाई, ठीक है, क्या है तो आप यहाँ पर दे देना, ठीक है, कंप्रेसिव नेचुरल गैस इसका सिंपल ए आंसर है, ठीक है। अभी दोस्तों हम आ गए हैं अपने चौंतीसवें क्वेश्चन पे, और यहाँ पर आप देख सकते हैं मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो भाई इसका करेक्ट आंसर है ए, जैसा कि आपको पता होगा, ठीक है। अभी दोस्तों हम लास्ट क्वेश्चन पे हैं अपने पैंतीसवें क्वेश्चन पे। तो भाई इसमें लिखा है कंपास की सुई हमेशा खालिस्तान दिशा की ओर इशारा करती है। तो भाई पैंतीसवें का करेक्ट आंसर आपको देना है, और जिन भाइयों ने दे दिया ठीक है, जिन भाइयों ने नहीं दिया उनको बता देते हैं इसका आंसर है भाई नॉर्थ, यानी कि उत्तर, ठीक है। तो भाई देखो मैंने आज आपको ये पैंतीस क्वेश्चन कराए हैं, ठीक है। इसमें दोस्तों देख सकते हैं आपको भाई इसमें सामान्य विज्ञान के मिलेंगे, रीजनिंग के मिलेंगे और सामान्य ज्ञान के मिलेंगे। बाकी भाई देखो नीचे मैथ भी है, नीचे देखो, और भाई यहाँ पर मैथ भी है, नीचे आप देख सकते हैं मैथ के पंद्रह क्वेश्चन है, ठीक है। वो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे, समझाएंगे, ठीक है। और बस आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे भाई नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ओरिजिनल एग्जाम के साथ, ठीक है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।